गुड इवनिंग दोस्तों, हम Current Affairs में जो थ्री सेक्शंस आपको बताए थे, एक बताए थे व्यक्ति विशेष, एक स्थान विशेष और एक खेल, persons in news, places in news और Sports. ठीक है, तो उसमें से हम पर्सन इन न्यूज का आज ये दूसरा वीडियो है। जिन लोगों को पहला वीडियो नहीं मिला वो इस वीडियो के लिंक पर जाके उसको दूसरे वीडियो को, पहले वाले वीडियो का लिंक पा सकते हैं। चलो देखते हैं, हमने पिछले वीडियो में यहाँ खत्म किया था। ये श्रीवास्तव जी है, निखिल श्रीवास्तव, इन्हें मैथमेटिक्स में रामानुजन थ्योरी सॉल्व करने के लिए माइकल एंड शीला अवार्ड मिला। तो माइकल और शीला अवार्ड मैथ के लिए है और इन्हें ध्यान रखना रामानुजन अवार्ड नहीं मिला, रामानुजन थ्योरी पे काम करने के लिए माइकल एंड शीला अवार्ड मिला। तो आप बोलोगे सर रामानुजन किसके लिए है? तो भैया रामानुजन अवार्ड मिला इस साल कैरोलिना के लिए, कैरोलिना को। तो कैरोलिना को मैथमेटिशियन के लिए एक दूसरा अवार्ड मिलता रामानुजन अवार्ड, वो मिला है कैरोलिना अराजू। आरजू नहीं है, इंडियन लड़की होती तो आरजू है, पर ये अराजू है। तो निखिल श्रीवास्तव को कौन सा अवार्ड मिला था? Michael and Sheila, Sheila Held award mathematics के लिए, रामानुजन थ्योरी करने के लिए सॉल्व, लेकिन रामानुजन अवार्ड मिला है कैरोलिना को। चलो अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। तो भैया ये है नाई स्मिथ। नाई स्मिथ इसलिए फेमस है कि इन्होंने बास्केटबॉल का जो गेम है वो इन्वेंट किया था। इस साल इनका डेथ हो गई है, तो आपसे पूछेंगे कि नाई स्मिथ किस खेल से संबंधित है, तो बास्केटबॉल। हाइट अच्छी थी, अच्छे अपने हिसाब से गेम डेवलप किया। ये है अभिलाष टॉमी। डरो मत, ये बीमार नहीं है, पर ये पिछले साल बीमार हो गए थे। क्या होता है, दुनिया भर के जितने जहाज होते हैं सबके बीच में एक रेस होती है, उस रेस का नाम है golden globe race. Abhilash Tomy ji बिल्कुल जीतने ही वाले थे, लास्ट टाइम पे इनके जहाज क्रैश हो गया और वहां ये डूब गए। बड़ी मुश्किल से इन्हें बचाया गया। ये हमारे नेवी के ऑफिसर है और सबसे बड़ी खबर इस साल इन्होंने रिजाइन कर दिया अभिलाष टॉमी ने। पता नहीं घर वालों ने टॉमी नाम क्यों रखा, फिर भी जो भी हो काम अच्छा कर रहे। तो अभिलाष टॉमी जी ने रिजाइन कर दिया इस साल। ये बड़ी खबर है। रीजन है कि इस साल की गोल्डन ग्लोब की तैयारी करना चाहते हो, जीतना चाहते हैं। तो हमारे नेवी ऑफिसर अभिलाष टॉमी ने इनके लिए मिशन चला था रक्षक। चलो अगला, अगला है, यह है गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री माधव सिंह। तो इस बार फॉर्मर चीफ मिनिस्टर, पूर्व मुख्यमंत्रियों की बहुत डेथ हुई है। अभी अपन पढ़ेंगे एमपी के मोतीलाल वोरा, अभी पढ़ा हमने जगन्नाथ पहाड़िया। ठीक है, तो आपको हंड्रेड परसेंट एक मुख्यमंत्री पूछेगा, पांच छह मुख्यमंत्री चलेगा इस कोरोना काम में। तो कोरोना काल में कई सारे मुख्यमंत्रियों का निधन हो गया। ये माधव सिंह सोलंकी जी, ये गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री हैं। चलो अगला, ये डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन पे कई खबर हमने पढ़ी। कल हमने क्या पढ़ी थी कि स्टॉप टीबी पार्टनरशिप के अध्यक्ष कौन बन गए? हर्षवर्धन। टारगेट क्या था 2030 बता चुके हैं। अब एक दूसरी खबर, ये गावी के मेंबर बन गए। तो भैया गावी क्या है? तो पूरी दुनिया में जो गरीब देशों को वैक्सीन बांटेगा, global alliance for vaccine immunization and immunization, पूरी दुनिया के गरीब गरीब देश, भूटान जैसे अफ्रीका के कई सारे गरीब देश हैं, सबको फ्री में वैक्सीन बांटने के लिए एक ग्रुप बना है जिसका नाम है गावी। इसमें कई सारे देश आए हैं, तो हमारा भी देश इसमें शामिल हो गया और हमारे हेल्थ मिनिस्टर हर्षवर्धन इसके मेंबर बन गए। तो गावी का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछने वाला। अब एक ये है आर्या राजेंद्रन। ये ध्यान रखना कि जो प्रेसिडेंट होता है या वाइस प्रेसिडेंट है वो 35 ईयर, 35 साल की उम्र में ही राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति के चुनाव लड़ पाएगा, राज्यसभा 30 साल में लड़ पाएगा, लोकसभा 25 साल में लड़ पाएगा, पर पंचायत का चुनाव 21 साल में लड़ सकते हैं। और ये आर्या राजेंद्रन है, ये 21 साल में मेयर बन गई है केरल में, और ये दुनिया इंडिया की सबसे यंगेस्ट मेयर है। तो इन पे क्वेश्चन आ सकता है, क्यों महिलाओं पे क्वेश्चन आते ही इलेक्शन पे। ये है करीमा बलोच। ये करीमा बलोच है, नाम से ही समझ में आ रहा है बलूचिस्तान की है, और बलूचिस्तान में पाकिस्तान ने जबरदस्ती कब्जा कर रखा है, तो वो है हमारा हिस्सा, इंडिया का हिस्सा, कब्जा कर रखा पाकिस्तान ने। और वहां जो भी इंडिया में शामिल होने की बात करते हैं उसे टॉर्चर करती है, टॉर्चर करती है पाकिस्तान आर्मी। तो करीमा बलोच है जो एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है, और बलूचिस्तान में जो पाकिस्तान अत्याचार करता है, एट्रोसिटी करता है, उसके खिलाफ आवाज़ उठाती है। तो आपसे पूछेंगे हाल में ही बलूचिस्तान की एक मानवाधिकार कार्यकर्ता, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? करीमा बलोच। चलो अगली खबर, अमेरिका ने अपना एक army military award legion of legion of merit L O M, वो किसको दिया? मोदी जी को। तो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को अमेरिका का मिलिट्री अवार्ड मिला है L O M, legion of merit award. अगली बड़ी खबर, ये मोतीलाल वोरा, ये एमपी के दो बार चीफ मिनिस्टर भी बन चुके हैं, यूपी के गवर्नर भी बन चुके हैं, और मुझे लगता है इन पर कोई क्वेश्चन आने की संभावना है, क्योंकि हमारे सिलेबस में मंत्रिमंडल मुख्यमंत्री है, उस पर क्वेश्चन आएगा। तो ये Current Affairs और सीएम दोनों क्राइटेरिया में फिट होते हैं, तो पूछ सकते हैं कि कितनी बार बन चुके हैं, या तो ये पूछेगा, ये पूछ सकते हैं किस राज्य के गवर्नर थे। तो मोतीलाल वोरा जी हैं, दो बार चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। बाघा जतिन, ये बहुत चर्चा में है। बांग्लादेश में बाघा जतिन की मूर्ति है वो तोड़ दी गई है, जिस वजह से वहां हिंसा भड़क गई है। वैसे इनका नाम है जतेंद्र नाथ मुखर्जी, पर इन्होंने एक बाघ से लड़ाई की थी, इसलिए इनका नाम बाघा जतिन है। और ये इसलिए फेमस है हमारे लिए कि अंग्रेजों के खिलाफ इन्होंने अनुशीलन समिति बंगाल में की थी। तो आप याद रखना कि अनुशीलन समिति बनाने वाले बाघा जतिन की मूर्ति तोड़ने से वहां विवाद हो गया, तो बाघा जतिन पे एक क्वेश्चन बन सकता है। चलो अगला है रतन टाटा जी। आपको कल बताया था कि इनके जो पिताजी थे जमशेद जी टाटा जी, वो इस सदी के सबसे बड़े दानवीर, इस सेंचुरी के सबसे बड़े दानवीर घोषित किए गए। टाटा जी को भी इस बार का मिला है विजनरी एंड सस्टेनेबल बिजनेस, मतलब बिजनेस फायदे के लिए नहीं करते, ऐसा कोई बिजनेस नहीं करते जिसमें गरीबियों का नुकसान हो, ऐसा कोई भी बिजनेस नहीं करते जिसमें Environment का नुकसान हो, इसलिए इन्हें सस्टेनेबल बिजनेस, ऐसा बिजनेस जो हमेशा सस्टेन करे, उसका अवार्ड मिला है रतन टाटा जी को।
अगला, ये रंजीत सिंह दिलारे, ये महाराष्ट्र के टीचर है, इन्होंने क्या हर चीज़ क्यूआर कोड में कन्वर्ट कर दी। कोई भी लेसन हो आप क्यूआर कोड स्कैन करो आपके मोबाइल में आ जाएगा, कोई भी पोएम हो आप क्यूआर कोड स्कैन। तो इन्होंने हर चैप्टर का एक क्यूआर कोड डेवलप किया है जिससे आप अपने मोबाइल में कभी भी किताब लेके चलो या क्यूआर स्कैन से ही पूरी बुक आ जाएगी। तो ये रंजीत सिंह, और पहली बार किसी इंडियन टीचर को ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला है, तो ग्लोबल टीचर अवार्ड मिला है रंजीत सिंह महाराष्ट्र के टीचर को। क्यों मिला है? क्योंकि इन्होंने क्यूआर कोड डेवलप किया। अब क्या होता है क्यूआर कोड, एक कंप्यूटर की क्लास में देखो, ये गीतांजलि राव, देखो महात्मा गांधी के बाद टाइम मैगजीन के कवर पे कोई इंडियन नहीं आया। 2014 में मोदी जी को छपना था, पर डोनाल्ड ट्रंप की जीत के बाद 2014 में 2014 में टाइम ने अपने कवर में मोदी जी को हटा के ट्रंप को छाप दिया, तो फिर इंडियन के पास चांस खत्म हो गया। लेकिन इस साल टाइम मैगजीन ने कवर पेज के साथ एक किड, एक बच्चे की फोटो छापना स्टार्ट किया और पहली बार उन्होंने इस साल से शुरू किया। और पहली बार ही गीतांजलि राव जो एक साइंटिस्ट है, कई सारे इन्वेंशन किए, तो गीतांजलि राव को पहला किड, आज तक जो टाइम मैगजीन है उन्होंने किसी बच्चे को नहीं छापा, तो पहली बार ये कैटेगरी स्टार्ट की है किड ऑफ द ईयर. अभी तो केवल person of the year start करते थे, तो यह है इंडियन मूल की गीतांजलि राव। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टाइम मैगजीन ने पहली बार kid the kid of the year start किया है, उसमें गीतांजलि राव है। अगला, इनको सब जानते हैं, धर्मपाल गुलाटी जी। मुझे सबसे अच्छी बात क्या लगती है कि किसी भी मसाले के ऐड के लिए इन्होंने किसी बॉलीवुड एक्टर एक्ट्रेस को नहीं बुलाया, खुद ही ऐड करते रहे। इनके मसाले का नाम क्या है? M D H. M D H का मतलब, एम का मतलब महाशय, दी हट्टी मतलब अच्छे व्यक्ति की दुकान। तो एम डी एच का फुल फॉर्म है महाशय दी हट्टी, अच्छे व्यक्ति की दुकान। उनके सीईओ धर्मपाल गुलाटी जी। मैं बचपन से नहीं देखता आ रहा हूँ, बचपन से ऐसे ही लगते हैं, मुझे लगता है ये पाषाण काल से ही ऐसे रहे होंगे। इनकी उम्र भगवान जी से 2-3 साल छोटी रही होगी, रामकृष्ण से, बाकी पता नहीं कितने साल जी हैं। तो एमडीएच का पूरा नाम पूछ सकते हैं और इनका भी नाम पूछ सकते हैं कि एक मसाला व्यापारी की डेथ हो गई है, कौन है? धर्मपाल गुलाटी जी। अगला देवव्रत चौधरी जी, ये सितार वादक, इनका निधन हो गया। तो आपसे पूछा जाएगा हाल में ही देवव्रत चौधरी जी का निधन हो गया, ये किसके वादक थे? तबला, हारमोनियम, संतूर, सितार। तो आंसर हो जाएगा सितार वादक। अगला ये है टी रविशंकर, और ये आरबीआई के हाल में ही नए डिप्टी गवर्नर बने हैं, तो इन पे भी क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि आरबीआई हमारे सिलेबस में है, आरबीआई हमारे सिलेबस में, तो क्वेश्चन बन सकता है कि सबसे नए डिप्टी गवर्नर कौन बने हैं? टी रविशंकर। अगला के वीरमणि, ये द्रविड़ कजगम पार्टी है, उसके एक अध्यक्ष हैं और ये अंधविश्वासों के खिलाफ कई सारे अभियान, जागरूकता अभियान चलाते हैं और जो अंधविश्वासों के खिलाफ अभियान चलाता है उनको एक अवार्ड मिलता है, नरेंद्र दाभोलकर। ये नरेंद्र दाभोलकर, इनकी हत्या कर दी गई। ये लोग क्या करते हैं, ये धर्म में जो अंधविश्वासी चीज है, भगवान में जो लोग बिना लॉजिक की बात करते उनके खिलाफ ही आवाज़ उठाते थे नरेंद्र दाभोलकर। तो कई लोगों को मजा नहीं आता था कि हमारे हिंदू धर्म, हमारे मुस्लिम धर्म या ईसाई धर्म की बुराई करते, तो इनकी हत्या कर दी गई। तो जब इनकी हत्या कर दी गई तो इनके नाम पे एक अवार्ड हो गया, अवार्ड स्टार्ट कर दिया, मेमोरियल अवार्ड, कि जो भी अंधविश्वास के खिलाफ लड़ाई लड़ेगा उसको हर साल नरेंद्र दाभोलकर मेमोरियल अवार्ड मिलेगा। और इस साल का नरेंद्र दाभोलकर अवार्ड मिला है के वीरमणि। तो दो क्वेश्चन बन रहे हैं, या तो पूछेंगे नरेंद्र दाभोलकर अवार्ड किसको मिला, के वीरमणि, या पूछेगा नरेंद्र दाभोलकर अवार्ड दिया किसके लिए जाता है, तो अंधविश्वास के लिए। चलो अगली खबर, तो ये है गौतम चौहान। पहली बार आर्मी ने, पहली बार आर्मी ने ह्यूमन राइट सेल बनाया है, मानव अधिकार सेल। मतलब आर्मी से भी गलती हो सकती है, आर्मी भी जबरदस्ती किसी को टॉर्चर कर सकती है, तो उसकी शिकायत आर्मी में कहाँ करें, उसके लिए ह्यूमन राइट सेल, मानव अधिकार सेल बनाया पहली बार। उसके अध्यक्ष बने हैं गौतम चौहान। इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहली बार बना है। तो ऐसा कई बार हुआ कि जम्मू कश्मीर में ह्यूमन राइट का वायलेंस हुआ है, मानव अधिकारों का उल्लंघन हुआ है आर्मी के द्वारा, हो जाता है कई बार, कई बार निर्दोष को पकड़ लेते हैं, शक पे टॉर्चर करते हैं, पूछते हैं, तो इसलिए गौतम चौहान जी को बनाया पहली बार। तो जो पहली बार इंडिया में होता है वो इंपॉर्टेंट है। तो गौतम चौहान आर्मी के ह्यूमन राइट सेल के प्रमुख है। अगला R S Sharma ji, R S Sharma. तो जो हमारा कोविन प्लेटफॉर्म है, आप टीका लगाते हो या जो डेट लेते हो तो आपको कहाँ से मिलती है डेट, वो कोविन पोर्टल से मिलते हैं। और कोविन पोर्टल को कौन संभालते हैं, आर एस शर्मा जी। तो कोविन पोर्टल का मैनेजमेंट किसको दिया गया, आर एस शर्मा जी, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो अगला अर्जुन मुंडा। अर्जुन मुंडा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अर्जुन मंत्रा, अर्जुन मुंडा का मंत्रालय ट्राइबल मिनिस्ट्री, आदिवासी या जनजाति मंत्रालय इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इनको मिला इस बार स्कॉच अवार्ड। हमेशा देखना मैनेजमेंट के लिए स्कॉच अवार्ड मिलता है, तो बेस्ट मिनिस्ट्री मिला है इस बार अर्जुन मुंडा के आदिवासी या जनजाति मंत्रालय को। और बेस्ट सीएम को अवार्ड मिला है तेलंगाना के सीएम जगमोहन राव रेड्डी को स्कॉच। तो आप अगर आपसे पूछे कि मिनिस्ट्री के लिए किसको मिला तो ट्राइबल मिनिस्ट्री, पर सीएम के लिए किसको मिला तो तेलंगाना के सीएम जगमोहन राव रेड्डी को। चलो अगली खबर चलते हैं। तो अगली है पृथ्वीपाल सिंह। चलो ये पृथ्वीपाल सिंह, इन्हें सिल्वर साल्वर, सिल्वर साल्वर का मतलब ऐसा इंसान जो आर्मी, नेवी और Air Force तीनों में ड्यूटी कर चुका हो। तो ये पृथ्वीपाल सिंह, ये आर्मी में भी रह चुके हैं, नेवी में भी रह चुके हैं और Air Force में रह चुके, उनको बोला गया सिल्वर साल्वर। कौन है भैया? पृथ्वीपाल। जो पृथ्वी आकाश सब जगह रहा हो उसको तो पृथ्वीपाल सिंह बोलेंगे। चलो अगली बड़ी खबर, अमेरिका के नए राष्ट्रपति बन गए जॉन बिडेन, और जॉन बिडेन ने अपना कोविड वैक्सीन अधिकारी बनाया है विदुर शर्मा को। तो ये विदुर शर्मा जी इंडियन मूल के हैं, इन्हें कोविड का सलाहकार बनाया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। अगली खबर है मनीष कुमार। इंडिया में जब कोविड वैक्सीन आए थे तो लोग डर रहे थे कि किसको दें किसको नहीं दें, तो इंडिया में सबसे पहली वैक्सीन लगी है मनीष कुमार को, एम्स में काम करते हैं, डॉक्टर लग ही नहीं रहे, डॉक्टरों को खुद डर लग रहा था, तो किसी ने स्वीपर को, किसी ने हर जगह स्वीपर को ही लगाया। तो इंडिया में सबसे पहले वैक्सीन किसको लगी? मनीष कुमार। एमपी में सबसे पहले लगी हरदेव को, ये भी स्वीपर है।
लोगों को लगता है बढ़िया। और शिवराज जी इनके बगल में खड़े थे, शिवराज जी देख रहे थे जिंदा रहेगा तो हम भी लगवा लेंगे। तो भोपाल के जेपी हॉस्पिटल के जो स्वीपर है हरदेव जी, ये एमपी के सबसे पहले इंसान है। इंडिया के पहले इंसान मनीष कुमार और एमपी के पहले इंसान हरदेव कुमार। वर्ल्ड की सबसे पहले इंसान है Maggi, जो दो मिनट में तैयार हो जाती है। तो Maggi भी दो मिनट में तैयार हो जाती है और Maggi भी वैक्सीन लगाने को दो मिनट में तैयार। बोले बूढ़ी है, जिंदगी बिता दी, हमें लगा दो। तो दुनिया में सबसे पहले वैक्सीन किसने लगाई? Maggi ने, यूके में। पर ये फीमेल है। मेल में सबसे पहले किसने लगाई? ये विलियम शेक्सपियर ने। ये 118 साल के थे, इन्हें बोला जिंदगी जी दे, हमें लगा दो। और ये इसलिए इंपॉर्टेंट है, इनकी डेथ हो गई। तो दुनिया में सबसे पहले वैक्सीन लगाने वाले पुरुष की डेथ हो गई है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भैया जल्दी से देख लो, सबसे पहले इंडियन मनीष कुमार, सबसे पहले एमपी वाले हरदेव, दुनिया में सबसे पहले Maggi और दुनिया में सबसे पहले मेल विलियम शेक्सपियर, इनकी डेथ हो गई, इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलो अगला, राजेंद्र भंडारी जी, इन्हें, इन्होंने क्या किया, लैंडस्लाइड पर रिसर्च किया, जो एकदम से उत्तराखंड हिमाचल में जमीन खिसक जाती है, उस पर रिसर्च किया राजेंद्र भंडारी ने, इसलिए इनको आपदा प्रबंधन का सुभाष चंद्र बोस अवार्ड मिला है। तो डिजास्टर मैनेजमेंट का जो सुभाष चंद्र बोस अवार्ड होता है वो इस बार मिला है राजेंद्र कुमार भंडारी को। चलो अगली खबर, सोनू सूद। तो एम आई इंडिया ने Education के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है सोनू सूद को। आपसे पूछेंगे कि एम आई या सियोमी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर Education के लिए किसको बनाया है? सोनू सूद। सोनू सूद पे एक दिन किसी दिन एक्स्ट्रा वीडियो बनाएंगे। चलो ये है काजा कलास। एस्टोनिया एक यूरोप का देश है, बाल्टिक सी के किनारे है। देखिए अब वर्ल्ड Geography पढ़ी रहे हो, ये एस्टोनिया कंट्री है, ये बाल्टिक सी है। तो बाल्टिक सागर के बगल में एस्टोनिया है, उसमें पहली बार किसी लेडी को प्राइम मिनिस्टर बनाया है कजा कलास। ठीक है, पता नहीं कलेश होगा कि नहीं होगा, पर काजा कलेश को, अ, कलास को बना दिया एस्टोनिया का पहला फीमेल प्राइम मिनिस्टर। अगली खबर, ए आर रहमान, समाज में मानवता को बढ़ाने के लिए अवार्ड मिलता है alert being award, icon award. तो इस बार ए आर रहमान को समाज में अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए मिला है अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड। अगली बड़ी खबर, दो लोगों को इस बार, दो लोग, एक ये हैं, इनका नाम लतीफा इबन जियातेन है। इनके बेटे सुसाइडर बन के फ्रांस में फट गया था, तो इन्हें लगा कि यार जैसे मेरा बच्चा आतंकवादी बन गया, ऐसे तो कईयों के बच्चे आतंकवादी बनेंगे। तो इनका बच्चा आतंकवादी हमलों में शामिल था, तो इन्होंने फिर पूरी दुनिया में एक धर्म को दूसरे धर्म के साथ टॉलरेंस के लिए, मतलब पूरी दुनिया में अभियान चला दिया। तो लतीफ़ा जी जो मोरक्को की हैं, इन्हों, इनको और यूएन के जनरल सेक्रेटरी, यूएन के जनरल सेक्रेटरी गुटरेस को, दो लोगों को यूएई, यूनाइटेड अमेरियन अमेरि, वो अरब अमीरात, ठीक है, तो संयुक्त अरब अमीरात, यूनाइटेड अरब अमीरात का एक अवार्ड है ह्यूमैनिटेरियन फ्रेटेरियन, मानव बंधुत्व Zayed award, Zayed of human fraternity. तो इस जायद में कई सारी कैटेगरी है, जायद अवार्ड में कई सारी, तो जायद में कैटेगरी है मानव बंधुत्व, ह्यूमन फ्रेटर्निटी अवार्ड, वो दो लोगों को मिला, यूएन के गुटरस को और एक लतीफा जो अपना बच्चा आतंकवाद के चक्कर में खो चुकी है। अगला, यह जम्मू कश्मीर की आयशा अजीज 15 साल में पायलट का लाइसेंस ले चुकी है, 15 साल में ही प्लेन उड़ाने का लाइसेंस ले चुकी है, सबसे कम उम्र की पायलट यह आयशा अजीज, चलो जम्मू कश्मीर की है। अगला, ये गीता मित्तल, ये गीता मित्तल ये जम्मू कश्मीर की पहली महिला चीफ जस्टिस थी और अब इन्हें ब्रॉडकास्टिंग कंटेंट कंप्लेंट का अध्यक्ष बनाया गया, बीसीसी। जब भी कोई टीवी आते हैं, चैनल आते हैं, न्यूज़ चैनल आते हैं, तो आपको अगर उनके किसी भी कंटेंट से कंप्लेंट हो तो आप यहाँ शिकायत कर सकते हैं। तो इसी की अध्यक्ष बन गई गीता मित्तल, जो जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट की पहली चीफ जस्टिस थी, गीता मित्तल। चलो अगली बड़ी खबर, ये अमेरिका के बहुत बड़े बिजनेस हैं, क्लाइमेट चेंज के लिए काम करते हैं, जिनका नाम है ब्लूमबर्ग, और क्लाइमेट के लिए काम करते हैं। यूनाइटेड नेशन ने इनको फिर से अपना क्लाइमेट एनवॉय या जलवायु राजदूत बना दिया है। ठीक है, तो आज की हमारी खबरें इतनी थी। इसके नेक्स्ट पार्ट आपको कल मिलेंगे। फर्स्ट पार्ट देखने के लिए लिंक को क्लिक करें। आप इस वीडियो को अगर पसंद करते हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरे दोस्तों को शेयर करें। Thank you, good night.